Dimensional formula of acceleration, तो इसके लिए दोस्तों सर्वप्रथम आपको क्या पता होना चाहिए? SI unit पता होना चाहिए। acceleration यानी त्वरण का SI unit क्या रहता है? मीटर सेकंड की पावर माइनस टू। ये आपके पास कैसा है? बिल्कुल सिंपल है। acceleration का फॉर्मूला क्या रहता है दोस्तों आपका? Velocity by time. Velocity का यूनिट क्या रहता है? मीटर सेकंड की पावर माइनस वन। टाइम का SI unit क्या रहता है? सेकंड। और जब इसको हम आगे अरेंज करेंगे तो क्या बन जाएगा? सेकंड इनवर्स। जो नीचे आपका यहाँ पे डिवाइड में रहता है, जब इसको ऊपर लाते हैं तो इसका पावर क्या हो जाता है? नेगेटिव हो जाता है। इसका पावर देखिए नीचे क्या है? वन, ऊपर लेके आएंगे तो माइनस हो जाएगा। एस की पावर माइनस वन, एस की पावर माइनस वन, आपका बेस सेम होता है तो पावर ऐड हो जाती है। माइनस वन माइनस वन कितना हो गया? माइनस टू। इस प्रकार से आपका acceleration का SI unit हमें मिलता है। चलिए हम इसका डायमेंशनल फॉर्मूले की बात कर लेते हैं। डायमेंशनल फॉर्मूले को हम किसके द्वारा लिखते हैं दोस्तों? एम एल टी के द्वारा लिखते हैं। एम किसके लिए यूज़ करते हैं? मास के लिए। मास का SI unit क्या रहता है? किलोग्राम। क्या यहाँ पे आपको किलोग्राम लिखा हुआ दिखाई दे रहा है? नहीं, तो इसका मतलब इसका पावर ज़ीरो। एल किसके लिए? लेंथ के लिए। लेंथ का SI unit मीटर। मीटर यहाँ पे क्या है? पावर देखिए मीटर का कितना है? वन है। एल का पावर कितना आ गया? वन। टी टाइम, टाइम का unit SI second, second का यहाँ पे पावर कितना है? Minus two. Okay, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? एल टी की पावर माइनस टू और इसका पावर हम वन लिख देंगे। ओके, एम का पावर ज़ीरो है तो किसी भी टर्म का यदि पावर ज़ीरो होता है तो वो हम अक्सर नहीं लिखते हैं, वो क्या हो जाता है? आपका वन हो जाता है। इस प्रकार से dimensional formula of acceleration आपको यह मिल जाता है। धन्यवाद।